नमस्कार विरिश्चिक राशी वालों दोस्तों स्वागत ही आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में तो विरिश्चिक राशी वालों दोस्तों कैसे हैं आप सभी उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे विरिश्चिक राशी वालों माभवानी के आशिरवाद से आप दिन दोगुनी रात सोगुनी तरक्की करें विरिश्चिक राशी वालों आप शभी को बता दें कि इससे बड़ा शुब शंकेत आपने आज तक नहीं देखा होगा जीहा विरिष्चिक रासी वालों आज साम चार बजे के बाद आपकी जिंदगी में बवाल मशने वाला है जीहा विरिष्चिक रासी वालों जानकारी के लिए आप शभी को बता दे कि यह समय से आप शभी के जिवनकाल में एक बहुत ही बड़ा पदलाव होने वाला है कि दोस्तों आज की यह वेडियो वह सभी बातें बताने वाले हैं कि आज की यह विडियो ग्रह गोछर पर आधारित एवंग आप शभी के फायदे के लिए बनाई गई है इसे आप शुरूशने लेकर अंत तक जरूर देखेगा इस बात की गैरंटी है कि आपकी समय की बरबादी मिलकुल नहीं होगी और दोस्तों आज की इस वीडियो में जो जानकारी आपको मिलेगा जो बातें आपको बताएंगे जो कि दोस्तों आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा जी हाँ दोस्तों इसलिए दोस्तों हमारी आपसे बस इतना ही विनती है इस वीडियो को अंत तक देखे बिना कहीं मत जाईएगा दोस्तों हिंदू धर्म के अनुशार और पुरानों के अनुशार बताया गया है कि भगवान च्री हरी विश्नु महराज जी को जो सच्चे भाव से सच्ची भक्ती भाव से पूजा करती हैं उनके घर धन धान की कमी नहीं होती है क्योंकि दोस्तों भगवान च्री हरी विश्नु महराज जी को प्रसन्न करने शी इससे मालक श्मी जी प्रसन्न होती है और यही कारण है कि उनका घर कभी खाली नहीं होता है और उनका घर धन दौलों से हमेशा भरा रहता है दोस्तों जानकारी के लिए एक बात आप शभी को बता दें कि जब भी आप धन की देवी मालक्ष्मी जी को पूजा अराधना करें तो शाथी साथ भगवान विश्नु महराज जी को भी जरूर याद करें क्योंकि दोस्तों दोनों ही धन के मालिक हैं धन के दिवता हैं इतना ही नहीं जो व्यक्ति मालक्ष्मी के साथ साथ भगवान विश्नु महराज जी को भी वीधी विधान से पूजा करते हैं उन्हें शंकट से तो दूर होते ही हैं साथ ही साथ उनके जीबन में पैसों की समस्या कभी नहीं होती हैं उन्हें हर तरब शे कुछ न कुछ धन का आगमन होते रहता है च्योंकि दोस्तों मा लक्षमी ऐसे घरों में शदेव बास करती है इतना ही नहीं वीडियो के अंत में हम आप शवी के लिए एक उपाई भी बताए हैं जो कि यहाँ उपाई मा लक्षमी और भगबान बिशनु महराजी से संबंधित है दोस्तों वीडियो में हमारे शाद अंत तक बने रहीएगा दोस्तों सबसे पहले आप अपने इन प्यारे हाथोशे एक लाइक वीडियो को जरूर परदान करें और कमेंट बाक्षमें जै मातादी जै सिरी हरी विशनु महराज जै मालक्षमी जरूर लिखिएगा तो चलिए दोस्तों आगे वड़ते हैं और बात करते हैं यह समय से आप शभी के जिवनकाल में क्या-क्या बदलाव करने वाले हैं और कौन-कौन से शुब शंकित मिलने वाले हैं लेकिन उश्य पहले वीडियो को एक लाइक जरूर किजिएगा लेकिन उश्य पहले एक अनमोल विचार आप शभी के लिए दोस्तों देखिए जिन्दगी जूले की तरह होता है क्योंकि जूला जितना पीछे जाता है वो उतना आगे भी जाता है एक दम बरावर ना आगे ना पीछे ठीक उश्य तरह आपके जीवन में दुख है तकलीफ है तो शुक भी आएगा बस आपको विश्वास उश्य भगवान पर उस बच्चे की तरह रखना है जब बच्चा हवा में उच्छाला जाता है तो वह डरने की बजाए हसता है क्योंकि उन्हें पता है आप उश्य गिरने नहीं देंगी ठीक उश्य तरह भगवान पर भी भरुशा रखिए भगवान भी आपको कभी गिरने न देंगे और ना ही कभी ठोकर लगने देंगी क्योंकि शब का मालिक वही है वो जो भी करती हैं अच्छे के लिए ही करती है और आपके भले के लिए ही करती है दोस्तों बात अगर आपको शमज आई हो और आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक सरूर किजिएगा और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्ष में लिखिएगा राधे राधे जैसरी कृष्णा शरीय दोस्तों बात करती हैं अब दोस्तों भगवान विस्नु महराज और मालक्ष्मी की आश्रिवाद सी यह समय से व्यापार कर रहे लोगों के लिए किसी नई डिल को लेकर आशकता है आपके मांट सम्मान में व्रिद्धी होने से आपका मन प्रसंद रहेगा और ससुराल पक से भी आपको धन लाब मिलता हुआ दिखाई दे रही है इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी आपको बता दे कि यदि धन सम्मंधित कुछ समस्याएं आपको चली आ रही थी और आपको काफी ज़ादा परिसानी हो रही थी तो उनसे भी अब आपको छुटकारा मिल सकता है आप किसी मांगली कुट्सा में सम्मेलित हो शकती हैं जहां आपको किसी से तोल मोल कर बोलना बहतर रहेगा शत्रू पर बिज़ाई प्राव्त कर सकती हैं और किसी समस्या से आसानी से निपट जाएंगे इसके उपरांत आपके लिए जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिए जो शमय होंगी यहाँ समय आपके व्यापार में चल रही समस्याओं से मुक्ति दिलाने वाले समय रहेगा और इस समय छोटे मोडे व्यापारियों को भी अच्छा खासा मुनाफा लाव हो शकता है इसके उपरांत आज का दिन कुछ समय परिवार के सदस्यों के साथ बातचेत में शमय वैतित करेंगी और छोटे बच्चे भी आप से काफी ज़्यादा प्रसन रहेंगी लेकिन उनकी आपको जो है भावनों को समझना होगा जो कि आपके लिबे डर रहेगा इसके उपरांत आपके जो समय होंगी आपके दिन चर्या के लिजो समय होंगी यह समय काम में ब्यश्ट रहने के खारण शंतान की बातों की और धिहान नहीं देंगे जिससे वह आपसे नाराज होशकता है इसके उपरांत कारिक्षित्र में चल रही परिशानियों से अभी आपको मित्र की मदद से जो है समस्या समाप्तु हो शकता है। ऑनलाइन में इस समय आपको ज़्यादा लाव देशकता है। अगर कोई शोसल मिडिया पर कारी कर रहे हैं तो आपको इस समय काफी ज़्यादा सावधान और शतर करेहना होगा। इसके उप्रान्थ आपके दिन्चर्या के लिए जो समय होगी। यह समय अगर आप धन का लेन दिन कर रहे हैं तो ज़रा सावधानी पुर्वक फिशेगा धन के लेन दिन के मामले में अभी आप सावधान रहने होंगी। इसके उपरांद कोई भी धन उधार मांगे तो वहाँ परिवार के किसी सदसे बादचित करके ही दें तो अभी आपके लिए बहतर रहेगा। लोगों के शाद जो है इधर उधर बैटकर खाली समय बैतित करेंगी जिससे आपके काफी काम जो है लड़क शक्ति हैं। कारिक शित्र में आपकी उपर कोई काम का बोज होने के कारण आप गोए थोड़ा बहुत परिशान रहेंगी। लेकिन दोस्तों परिसानी इनका शमाधन नहीं है आपको जो है सच्चे मन तन्मन शिक कार्यों में शमय लगानी है ताकि दोस्तों कार्य आपका जो है पूरी तरह से शंपन हो माता पिता का आशीरवाद आपके साथ बना हुआ है आपको कुछ समय माता पिता के साथ समय वैदित करने मांशिक शांति मिलेगी और आपको बहुत कुछ शीखने को भी मिलेगा दोस्तों खाश उपाएक अगर बात करें तो गुरु बार को केशर पीला चंदन या फिर हल्दी का भी दान करना आपके लिए बहुत शुब माना गिया है ऐसा करने शे गुरु मजबूत होता है जिससे आरूग और सुक की बृद्धी होती है इसके साथ ही घर में शुक्षांदी का वाश होता है अगर आप इनका दान नहीं कर पाती है तो कोई बात नहीं है आपको घबराना नहीं है बस इन्हें तिलक के रूप में माथेशे भी लाब लगा लें आप कुछ में काफी जादा लाब मिलेगा